और इसी लिए हर दिवाली मैं मेरे परिवार जनों के बीच मनाने के लिए आता हूँ क्योंकि आप मेरे परिवार जन है मैं आपका परिवार का साथी हूँ तो मैं यहां प्रदान मंत्री के रूप में नहीं आया हूँ कि मैं आपके परिवार के एक सदस्य के रूप में आया हूँ आप सभी के बीच आना जो भाव अपने परिवार के बीच जाकर के होता है वही भाव मेरे मन में होता है और जब से मैं इस समयधानिक जिम्यवारी को समाल रहा हूँ आज उसको बीच साल से वेतिक समय हो गया बहुत लंबे अर्षा तक मुझे देशवासियों ने इस प्रकार के सेवा का मौका दिया पहले गुजरात वालों ने दिया आप देशवासियों ने दिया लेकिन मैंने हर दिवाली सीमा पर तैनात आप मेरे परिवार जम के बीच बिचाएगे आप से नहीं उर्जा ले करके जाओंगा नया उमंग लेकर के जाओंगा नया विस्वास लेकर के जाओंगा लिकिन मैं अकेला नहीं आया हूं- मैं मेरे साथ 130 करोड देश वाशियों के आशिरवाद आपको लेकर कर आया हूँ धेर सारा आशिरवाद लेकर कर आया हूँ आज शाम को दिवाली पर एक दिया आपकी वीरता को आपके शावर्य को आपके पराक्रम को आपकी त्याग और तप्रच्या के नाम पर और जो लोग देश की रक्षा में जुटे हुए है ऐसे आप सब के लिए हिंदुस्तान का हर नागरी को दिये की जोद के साथ आपको अनेक अनेक शुब कामनाई भी देता रहेगा सर्जीकर स्टाइक में यहां की ब्रिगेड ने जो भूमी का निभाई वो हर देश वासी को गौरों से भर देता है और वो दिन तुम्हें हमेशा यहां रखोंगा क्योंकि मैं क्युक्ताय किया था सुर्यास्त के पहले कि सब लोग लोट करके आजाने चाहिए और मैं हर पल फोन की घंटी पर टिक टिका कर बढ़ा हुआ था कि आखिर से आखिर मेरा जवान पहुंच गया और कोई भी नुक्षान किये विला कि मेरे वीर जवान लोट करके आगए पराकरम करके आगए शिद्धी प्रांप्त करके आगए सर्जिकल स्ट्राइक के बाद यहां आशांती भैलाने के अंगिनित कुछी प्रयात हुए आज भी होते हैं लेकिन हर बार आतंगवात को मुह तोड़ जवाब मिलता है असत्य और अन्याय के खिलाब इस दर्ति में एक स्वाभाविक प्रेरना है माना जाता है और मैं मानता हुए अपने आप में बड़ी प्रेरना है ऐसा माना जाता है कि पांडवों ने भी अज्यात वाज के दौरान अपना कुछ समय इसी खेत्र में व्यतित किया है आज आप सब के बीच आकर मैं अपने आपको यहां की उर्जा से जुड़ा हुआ मैसूस करता है साथियों देश के रक्षा खर्च के लिए जो बजेट होता है अब उसका करीब 65 प्रतिशत देश के भीतर ही खरीदी पर खर्च हो रहा है हमारे देश यह सब कर सकता है करके दिखाया है एक अभुत्पुर्व कदम उठाते हुई अब भारत ने यह भी तैकिया है कि दोसों से ज़्यादा साजो सामान और उपकरान अब देश के भीतर ही खरीदे जाएंगे आत्म निर्भर भारत का यही तो संकल्प है अगले कुछ महनों में इसमें और सामान जुड़ने वाले हैं देश को आत्म निर्भर बनाने वाली यह पॉजिटिव लिष्ट और लंबी हो जाएगी इससे देश का डिफेंस सक्टर मजबूत होगा नएने हत्यारों उपकरों के निर्मान के लिए निवेश्ट बढ़ेगा साथ क्यों आज हमारे देश के भीतर अरजुन टेंक बन रहे हैं तेज़त जैसे अत्याधुलिक लाइट कॉमबेक्ट एरकाप बन रहे हैं अभी विजया तस्वे के दिन साथ नई डिफेंस कमपनियों को भी राश को समर्पित किया गया है